तो क्या हिलाई? अब तू जो काम करते हो, गाने गाते नहीं हो, गाते नहीं हो, ये राष्ट्रपति क्या कर रहा है? गाना नहीं ना, प्रधानमंत्री क्या कर रहा
तो खाली
सबको नहीं, सब
की बात ना किया करो, घूमो हटो।
सरकार की बात है।
मोदी जी जा रहे हैं और राम भगवान राम का जो है कि हाथ पकड़ के ले जा। अच्छा ये बताइए, ये राम को लाए हैं? पूजा पाठ पंडित कराते हैं, प्रधानमंत्री जी थोड़े कराते हैं। आज का नौजवान रोजी रोटी रोजगार चाहता है, आज का नौजवान रोजी रोटी रोजगार चाहता है, मंदिर नहीं चाहता। कोई व्यवस्था नहीं।
प्रधानमंत्री बने चंद्रशेखर जी, तब नहीं कुछ कहे, सोना बेच के भाग गए, खत्म।
है? राष्ट्रपति ने 5 लाख दिया है, योगी ने 1 लाख दिया है, यो केशव मौर्य ने 50,000 दिया है और मैं 10 लाख रुपया राम मंदिर में दिया हूँ। देखिए, ऐसा है कि सनातन की अगर आप बात करते हैं तो सनातन धर्म को आपको मानना चाहिए और उसके परंपराओं को मानना चाहिए, उसके नियमों को मानना चाहिए। तो राम मंदिर का जो निर्माण हुआ या वो हुआ, जो भी हुआ, इसमें उस क्षेत्र के पंडित विद्वान की जरूरत पड़ती है, ना कि उसमें नृपेंद्र मिश्रा और चंपत राय जैसे चंपत लोगों की जरूरत पड़ती है। बात को समझिएगा, जो पैसा कमा के चंपत होना चाहते हैं। कई केसों में इनके बात सामने भी आए कि जमीन घोटाला, ये घोटाला में ये लोग शामिल रहे। तो ऐसे व्यक्तियों को बैठाना जिनका उद्देश्य सिर्फ पैसा कमाना है, संस्कार को ताक पे रख देना है, सनातन को ताक पे रख देना है, उन व्यक्तियों को बैठाकर मंदिर का निर्माण आप करा रहे हैं और उन व्यक्तियों के कहने पर अपने आप को ब्रह्मा विष्णु महेश कहलवा रहे हैं। दूसरी चीज ये भी है। तीसरी चीज आपको यह सोचना चाहिए कि भगवान राम की स्थापना के लिए वहाँ के पुजारी पंडित वगैरह बनाए गए हैं, उनका काम है मंदिर के भगवान राम की स्थापना करना। आप वहाँ तमाम नेताओं को बुला रहे हैं, तमाम पूंजीपतियों को बुला रहे हैं, वो कोई उसका संस्था का उद्घाटन नहीं है, वह भगवान का पूजनीय स्थल है जिसमें सारे देश के सभी जाति धर्म के लोगों ने पैसा दिया है दान के रूप में, और उसमें चंपत राय बैठ गया है और दिन भर खाली बस जमीन की दलाली कर रहा है, यही काम उसका रह गया है। और नृपेंद्र मिश्रा कहाँ है? बड़ी बड़ी कंपनियों से टेंडर ले आ रहे हैं। टेंडर क्या होता है आप भी जान रहे हैं कि टेंडर की बिकाई होती है सीधा सीधा, और कुछ नहीं होता है। तो मामला है अंदर से क्या चल रहा है ये सारी दुनिया देख रही है। बेहतर ये होगा कि कोई पंडित बुलाया जाए जिसके द्वारा जो ज्ञानी हो, जो भगवान राम की स्थापना कर सके, वही स्थापना करे। और वहाँ भीड़ इकट्ठा करने की जरूरत नहीं है कि जो तमाम भीड़ इकट्ठा कर रहे हैं कि ऐसा है अब मंत्री जी आएंगे, मंत्री जी आएंगे, वो मंत्री जी आएंगे। अरे मंत्री जी पहले विभाग तो संभाल लें, तब आके राम मंदिर संभालेंगे। और सनातन की आप बात करते हैं, सनातन धर्म के पर कुल्हाड़ी मार रहे हैं आप। सनातन धर्म में लिखा है कि ऐसा है कि कोई भी उद्घाटन कर देगा राम मंदिर का। आप तो सनातन के ऊपर सीधा पंडित जी को लेकर बुलाया जा रहा, पंडित जी को पिछवाड़े बैठाया जाएगा, आगे मंत्री बैठेंगे और अब मुख्यमंत्री बैठेंगे।
नहीं, पंडित जी लोग को भी बुलाया जा रहा है, आचार्य लोग को बुलाया जा रहा है, मंदिर तो वही पड़ेगा ना।
पिछवाड़े बैठा दोगे पंडित को तो पता आगे पूजा हो जाएगी। कैसे हो जाएगी?
पंडित जो आ रहे हैं, जो उसके मेन हैं, वो आ रहे हैं, उनको उद्घाटन के लिए नहीं बुलाया जा रहा है, उनको दूर से दर्शक के रूप में बुलाया जा रहा है।
ऐसे आपको
10 लाख मैंने भी राम मंदिर में दिया है, लेकिन अभी तक मेरे पास लेटर नहीं आया कि आप आइए। सिर्फ कौन आ रहे हैं? जो पूंजीपति आ रहे हैं, जो बड़े बड़े नेता हैं।
10 लाख दिए हैं,
राष्ट्रपति ने 5 लाख दिया है, योगी ने 1 लाख दिया है, यो केशव मौर्य ने 50,000 दिया है, और मैं 10 लाख रुपया राम मंदिर में दिया हूँ, और अभी तक मेरे पास लेटर नहीं आया।
सही में दिए,
हाँ, चेक द्वारा दिया है, ऐसा नहीं दिया।
आप कितना दिए हो? आप कितना दिए हो?
10 लाख।
10 लाख दिए हैं इनको, अभी
हाँ,
10 लाख दिए।
तक नहीं मंत्रालय।
आपको राष्ट्रपति 5 लाख दिया है, योगी 1 लाख दिया है, केशव मौर्य 50,000 दिया है, और उसके बाद फिर हमारे पास रसीद नहीं आया।
10 लाख की रसीद है,
नहीं, कहाँ रसीद हमारे पास सब है।
RTGS किए हैं
अरे सब पहुंच गया जाके चंपत राय से पूछा, चंपत करके बैठा है।
राष्ट्रपति का बनेंगे
हाँ, चंपत राय से पूछा, चंपत करके बैठा है हमारा पैसा।
तो राष्ट्रपति ले ज्यादा दिला तो राष्ट्रपति बन जाए के चाहिए।
राष्ट्रपति हमें बनाई है। आजाद हिंद फौज के प्रथम सेनाध्यक्ष परिवार से हैं, देशभक्त की बात करते हैं। आज तक कोई सम्मान नहीं दिया इन सबों ने। क्या बात करते हैं?
ये सर गलत हो रहा है कि नहीं इनके साथ?
हाँ?
आजाद हिंद फौज के
गलत हो रहा है कि नहीं?
अरे झूठ बोल रहे हैं तो गलत सही देख रहे हो, कह देने से होता है।
पहले असली हमारा परिचय सुनो। मैं आजाद हिंद फौज के प्रथम सेना अध्यक्ष परिवार से हूं, लेकिन इन गद्दारों ने कभी नेताजी सुभाष चंद्र बोस को भारत रत्न नहीं दिया। हमारे बाबा आजाद हिंद फौज के उप सेना अध्यक्ष थे, उनको भी भारत नहीं देते। बीसों लेटर पड़ा है मंत्रालय में, सिर्फ आश्वासन देते हैं, सब सम्मान नहीं देते। नेताजी के साथ जब ये सब धोखा कर रहे हैं तो हम आप क्या चीज है? जिन्होंने देश आजाद करवाया तो गद्दार हैं।
नहीं ये सर क्या कहेंगे?
अब किसी के पर्सनल बात में उलझना,
पर्सनल कुछ नहीं है, देश आजादी से बढ़कर कुछ नहीं है।
नहीं ये गलत हो रहा है कि नहीं इनके साथ?
हाँ, देश आजादी से बढ़कर कोई है?
हम क्या जानते हैं वो क्या है नहीं है।
10 लाख रुपए दिए हैं अभी तक नहीं मंत्रालय।
10 लाख दिए हैं, है सबूत?
है सबूत है, ये देखो।
देखो देखो
हम नहीं जिए,
देखा,
बताइए, देखिए 10 लाख रुपए वो चेक के थ्रू दिए हैं,
हम नहीं जी रहे।
अरे तो दिखावे तो
अभी वो दिखा देंगे।
सबको दिखाने के अंदर चंपत राय बताएगा कि हम कितना दिए हैं, लेकिन हम दिखा देते हैं वैसे।
अभी देखिए वो दिए हैं,
लेकिन यह
राष्ट्रपति से ज्यादा, मुख्यमंत्री से ज्यादा, उप मुख्यमंत्री से ज्यादा पैसा दिया
हाँ,
वो जो कटा है पैसा मैसेज दिखा दीजिए
है।
10 लाख राम मंदिर में मैंने चेक द्वारा दिया, जो भूल गया आरटीजीएस नहीं किया, चेक दिया
अरे दिखा रहे हैं अभी, रुक जाए, दिखा दीजिए सर, दिखा दीजिए, दिखा दीजिए, दिखा दीजिए,
ना।
हूँ।
अगर कटा होगा तो मैसेज आया होगा
दिखा रहे हैं, दिखा रहे हैं,
जब कह
पैसा खाते से।
दिखा दीजिए सर,
रहे हैं मैसेज की क्या, जब पूरा 10 लाख हमने चेक द्वारा दिया, आरएसएस के यहाँ के कौशल जी ने लिया है, कौशल को फोन मिलाया, अगर कौशल कह देना है तो बता देते हैं।
फोटो दिखा दीजिए सर, फोटो
आरएसएस का वही तो सबसे बड़ा है कौशल जी।
सुना बतिया सुना, पैसा 1 रुपया कटी तो मैसेज आया, मैसेजवा दिखावा, चेकवा तो हम काट के फोटो ले ले के हम देले हैं,
हाँ हाँ, मैसेज नहीं, कौशल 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 से आप पूछिए, नहीं कौशल से आप पूछिए।
मतलब ब्लैंक चेक दे देंगे।
नहीं, सुनिए, कौशल जी यहाँ के आरएसएस के वो हैं, और
और क्या मैसेज दिखावे पैसा कटा है उनके पास है कुछ नहीं,
क्या कह रहे हैं?
सबके सामने मैंने पैसा
कुछ है बिल्कुल।
कुछ नहीं है इनके पास, मैसेज नहीं होगा, बैंक से कटेगा तो मैसेज तो आएगा ही।
मैसेज दिखवा लो,
अभी दिखा रहे प्रूफ, देखिए
दिखा
ये देखिए सर, हम जो 1000 लोग खड़े हैं, इनके हम बात मानेंगे।
ये देखिए
देखिए बीसों लोग खड़े हैं, ये सौरभ, ये जो यहाँ मेयर थी, क्या नाम है उसका लड़का ये है, ये संयुक्ता भाटिया का लड़का RSS का, ये कौशल जी हैं।
जी,
ये मैं 10 लाख का चेक इनके हाथ में दे रहा हूँ। और देखो, भारत के आजाद हिंद फौज के प्रथम सेना अध्यक्ष पौध परिवार राकेश श्रीवास्तव चीफ एडिटर, 9,99,999 अयोध्या में राम मंदिर को दिया। तमाम एडवोकेट से लेकर चीफ जस्टिस है, इसको फोटो खींच लो और फोटो खींच के दिखा दो कि आज तक दलालों को क्यों बुलाया गया, क्यों नहीं इतने बड़े देशभक्त परिवार को बुलाया जाता।
जी, 9 फरवरी को।
लो फोटो खींचो, फोटो खींचो और दिखाओ सब।
जी, तो ये देख सकते हैं 9,99,999 रुपया दिए हैं और राष्ट्रपति से दुगना दिए हैं।
हाँ, राष्ट्रपति पास दिया है, हाँ हाँ दुगना दिए हैं, योगी एक दिया है।
अब बताइए सर,
चलो दिए हैं, अच्छी बात है, भगवान के नाम पर दिए,
हाँ हाँ,
तो वो तो प्रूफ दिखा दिए ना,
अच्छी बात है। अब
या हमको MLA का चुनाव लड़ा है सबका, ये दिनेश शर्मा और कल्याण मिश्रा, और ऊपर से हम अपना लड़ रहे थे, बूथ कैप्चरिंग हमारा है, दोनों ने किया। और सुनो, हाँ, और यही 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 से 15 साल पहले, अरे जीतेंगे का बूथ कैप्चरिंग सबने कर लिया, सारे बीजेपी के नेताओं को हमारा एजेंट बना दिया या जबरदस्ती।
जीत गए, फिर भी जीते नहीं, जीते नहीं। अच्छा, आपके अगेंस्ट हुए
हम लड़ रहे थे अपना, बुलाया दिनेश, अरे हम अपना निर्दल लड़ रहे थे, दिनेश शर्मा और कल्याण मिश्रा दोनों ठगारी किया है, दोनों बेईमान है हमारे सामने।
किस पार्टी? अच्छा,
15 साल पहले का मामला है, हमसे निपटे। भाई सुनील बंसल लिख के दिया कि ऐसा है कि आपका काम होगा, और ओकर बाद भाग गया दिल्ली। हमसे पूछिए कि अरे हम जान रहे बीजेपी चल यार, 20 साल से बीजेपी में हम जान रहे दलाली का अड्डा है और कुछ नहीं है।
तब काहे आप 10 लाख रुपया दिए? नहीं देना था ना आपको। क्यों दिया आपने 10 लाख रुपया? नहीं तो आप काहे 10 लाख रुपया दिए?
10 लाख में हम राम को दिया हूँ, इन सबों को नहीं दिया
पूछ रहे काहे दिए?
तो तब काहे आप गा रहे हैं क्यों जब दिए
हूँ। हाँ,
दे के क्यों खा रहे हैं, कहने की क्या बात है?
राम को दिए?
गाने की नहीं जरूरत है तो क्या हिलाई। अब तू जो काम करते हो, गाने गाते नहीं हो, गाते नहीं हो, ये राष्ट्रपति क्या कर रहा है, गाने ना प्रधानमंत्री क्या
बताइए सर, राष्ट्रपति से दुगना दिए, इनको बुलाया नहीं।
पैदल नहीं है। हाँ
कुछ मुद्दा की बात करो ना, तुम्हारे जी में यही काम है क्या?
अरे तो 10 लाख रुपए दिए, बता रहे राम मंदिर, हम क्यों लेंगे, वो तो दे चुके हैं मंदिर
वो दिए हैं तुम लोगे तो जाओ दिला दो।
पत्रकार हमारे भी घूम रहे हैं इसी मार्केट में, 200 पत्रकार हमारे भी चल रहे हैं।
जी। देखिए गुस्सा आ रहे हैं, देखिए गुस्सा आ रहे हैं आप।
गुस्सा नहीं दीजिए, बहुत जल्दी गुस्सा थी।
दिए हैं भगवान के निवर्ती दिए हैं, तो तुम्हारा क्या लग रहा है?
अरे तो आप बताइए सही हुआ कि गलत हुआ उनके?
वो सही हुआ है, खत्म है, चंदा दे दिए, हो गया।
तो वो बात बताइए ना सर, गुस्सा क्यों रहा है?
क्या बताएं,
बताइए कि अच्छा हुआ लेकिन उनको बुलाना चाहिए
वो बुलावे ना बुलावे वो ट्रस्ट का काम है।
अरे यार बुलाने से उनको ऐसे जाना चाहिए, सबको न्योता देना चाहिए।
जी। न्योता मिल रहा है सर, नहीं मिलेगा तो नहीं जा पाएगा।
बहुत सारे लोगों ने चंदा दिया, सबको बुला थोड़ी रहे हैं?
हाँ, राष्ट्रपति से दुगना चंदा दिया,
तो राष्ट्रपति दुगना दिया है तो बिना बुलाए नहीं जा सकते। जैसे बिना बुलाए चंदा दिए हो, बिना बुलाए चंदा भैया बिना बुलाए चंदा दे दिए तो जाने में आपको क्या आपत्ति है?
कहाँ जा सकते हैं? उस दिन नहीं जा सकते, नहीं जाना है सर, निमंत्रण भी चाहिए उसके लिए।
अच्छा निमंत्रण मतलब कार्ड चाहिए वहाँ जाने के लिए।
हाँ, 22 तारीख के लिए कार्ड चाहिए आपको, नहीं पता आपको, नहीं जा सकते, नहीं जा सकते, 22 तारीख को नहीं जा सकते।
अच्छा, अब बिना बुलाए नहीं जा सकते, आम आदमी नहीं जा सकता। कैसे बात कर रहे हो?
बिल्कुल क्यों नहीं जाएंगे, हम लोग जाएंगे, सब व्यवस्था है।
अरे कैसे चले जाए,
अरे सारी व्यवस्था जाने वाली।
सबको पास मिल रहा है, क्या बात कर रहे हो? तो खाली डंडा लेके घुमा रहे हो, बेकार की बात ना किया करो,
सबको पास थोड़ी मिल रहा है यार, सबको नहीं, सब जो लोग पैदल जा रहे हैं, कोई इंदौर
बेकार की बात
जाओ
से आ रहा है, कोई कहीं।
है।
घूमो हटो।
भैया एक सेकंड,
ए भैया एक सेकंड, वहां पर किसी को होना हो रहेंगे ही सब लोग, बाकी जोशी मुरली मनोहर और लाल कृष्ण आडवाणी, उमा भारती और विनय कटियार जी का और कल्याण सिंह जी के लड़के को अतिथि मुख्य राजवीर जी को बनाया जाए वहाँ पे।
प्रतिबंध नहीं है। हाँ।
ये हमारी मांग है।
क्या सोचते हैं सर, अयोध्या में प्राण प्रतिष्ठा हो रहा है प्रभु राम का, उसको लेकर?
बिल्कुल सोच रहे हैं, सोचना क्या है, ये धर्म के नाम पे राजनीति हो रही है और कुछ और क्या, राम के नाम पे राजनीति हो रही है, इसके अलावा क्या हो रहा है वहाँ पे?
धर्म के नाम पर राजनीति हो रही है। कैसे?
अरे राम मंदिर बनाना सरकार का काम थोड़े है, वो तो साधु संतों को उद्घाटन करना चाहिए, उसमें नेता की क्या जरूरत है?
साधु संतों का।
जो धर्म गुरु हैं उनको इससे पहले राम नहीं थे,
तो धर्म गुरु तो बुलाए जा रहे हैं, राम भद्राचार्य वगैरह नहीं बुलाया जा रहा है।
नहीं बुलाया जा रहा है, सबको थोड़े बुलाया जा रहा है।
नहीं, काहे नहीं बुलाया जा रहा है?
और उसमें प्रधानमंत्री की क्या जरूरत है?
शंकराचार्य वगैरह यार, शंकराचार्य बुलाया जा रहा है।
प्रधानमंत्री की क्या जरूरत है? मंदिर बनाने के लिए साधु संत की जरूरत होती है।
प्रधानमंत्री तो उद्घाटन, प्रधानमंत्री तो पूजा पाठ करेंगे, करवा
नहीं देखिए, एक वीडियो चल रहा है सोशल मीडिया पे, चाहे टीवी पे, न्यूज पे भी, कि मोदी जी जा रहे हैं और राम भगवान राम का जो है कि हाथ पकड़ के ले जाए। अच्छा ये बताइए, ये राम को लाए हैं कि राम सबको लाए
तो बाल
ये तो
हैं?
जब राम बाल रूप में है तो उनको
कांग्रेस की वीडियो है ना,
नहीं, इनका गाना है कि जो राम को लाए हैं हम, वो हमको लाएंगे।
कैसे ले जाएंगे? राम को लाए नहीं है, राम के लिए जान दिया है, राम के लिए जान दिया है।
बताइए, वो राम को लाए हैं? अच्छा, राम को वो लाए हैं, मोदी जी लाए हैं?
कौन कह रहा है राम को लाए हैं?
नहीं, राम को मोदी जी लाए हैं।
राम ने, मोदी ने कहा है क्या?
राम स्वयं भगवान है, उन्होंने सृष्टि की रचना की है।
मोदी ने कहा क्या राम को लाए हैं? मोदी ने कहा क्या राम को लाए हैं?
ये देखिए, ये इनका चुनावी प्रोपगंडा है 2024 के लिए।
यार गजब बात करते हो।
ये लोग जनता को मूर्ख बना रहे हैं, इनके पास इसके अलावा कोई नहीं है।
मूर्ख नहीं, की बार 400 पार।
ये बताइए,
ऐसा है कि अगुवाई तो उन्हीं लोग किए हैं, भाजपा और आरएसएस वाले, हिंदू वाहिनी वाले ना, कि
हाँ, भाजपा वाले के गांड मिर्ची लग रही है आज।
तो राम की राजनीति करेंगे, ये बता रहे कि राम की राजनीति कर।
कांग्रेस हाँ?
अरे राम को लेके मरे जिए हैं तो कौन कहेगा राम के लिए?
राम की राजनीति क्या, शुरू से आज तक से इतना दिन से लड़ाई लड़ रहे हैं, किसकी कुबत थी लड़ने वाली?
राम के लिए मरे जिए हैं भाजपा वाले,
आज जने कोट पर पहन पहन दिखाने से होता है, जो मेहनत किया है वो मेहनत किया है।
लाल कृष्ण आडवाणी वगैरह सब मरे चले हैं। क्या
कह रहे मोदी जी की क्या जरूरत है वहाँ?
है?
मोदी जी की क्या जरूरत है?
नौकरी किसको नहीं मिल रहा है बताओ?
क्या मोदी देश का प्रधानमंत्री है, उससे बड़ा है कौन?
मोदी जी की क्या जरूरत है?
क्यों नहीं आएगा?
सही है,
तो फिर देश का प्रधानमंत्री, देश के प्रधानमंत्री है, लेकिन मंदिर का, अच्छा तो कहीं आपके गांव में यज्ञ होता है तो सांसद विधायक को बुलाते हैं?
तो बुलाते हैं सब,
नहीं बुलाते हैं ना।
ब्याह शादी होता है, बैठा के खिलाते नहीं है सांसद विधायक।
जो होता नहीं, नहीं वो तो इनवाइट दूसरा चीज हो गया, उद्घाटन नहीं करते हैं। पूजा पाठ पंडित ना कराता है, पंडित को कराना, और क्या, पूजा पाठ पंडित कराते हैं, प्रधानमंत्री जी थोड़े कराते हैं।
तो दिन
नहीं बन पाया मंदिर, अब बन रहा है।
बहुत कराया, पूजा बंद कर।
आप ही लोगों की देन थी जो मंदिर नहीं बन रहा था।
बन रहा है तो दर्द हो रहा है, क्यों हो रहा है?
आप ही जैसे पंडित वहां थे, आप ही जैसे पंडित वहां थे जो मंदिर नहीं बन रहा था, अब बन रहा है।
नहीं दर्द होना, हिंदू हो लेकिन दर्द हो रहा है, झूठे दर्द हो रहा है।
आप ही जैसे पंडित वहां थे, आप ही जैसे पंडित वहां थे।
मंदिर का उद्घाटन साधु संतों को करना चाहिए,
अरे उद्घाटन भैया
आप जैसे लोग नहीं
प्रधानमंत्री
भैया एक मिनट,
बनने दे रहे।
क्या चीज
आप जैसे लोग नहीं बनने दे रहे थे।
इनके कार देखिए, हर हिंदू चाहता था कि मंदिर बने, हम भी हिंदू हैं।
और क्या सुनो, कपिल सिब्बल खड़ा हुए थे कि अभी मंदिर टाल दिया जाए, चुनाव पर फर्क पड़ेगा। ये सब दोगलपन है। और ये लोग गा रहे हैं कि हम मेहनत किए हैं, जो मेहनत किया है वो जाएगा नहीं।
देखिए, आज का नौजवान रोजी रोटी रोजगार चाहता है, आज का नौजवान रोजी रोटी रोजगार चाहता है, मंदिर नहीं चाहता है।
अरे मेहनत जोशी जी, एक मिनट इधर घूमिए।
मंदिर बने, आस्था का केंद्र है, हमारी मंदिर पर टिप्पणी नहीं है, लेकिन जो मंदिर के नाम पे ब्रांडिंग हो रही है, मंदिर के नाम पे जो सरकार का पैसा, जनता का पैसा जो बहाया जा रहा है होर्डिंग के नाम पे, पोस्टर के नाम पे, जो अभी एक विकसित भारत कार्यक्रम चल रहा है, हर प्रत्येक गांव में चल रहा है।
दिक्कत कहाँ आ रही है आपको?
आप गांव में चलिए देखिए, प्रत्येक ग्राम सभा का जो प्रधान है वो अपने खर्च से, ग्राम पंचायत की पैसे से इनका विकसित भारत का एक कार्यक्रम चल रहा है, जिसमें राम मंदिर का
विकसित भारत कार्यक्रम क्या है पहले?
ये बताओ,
अक्षत बांटा जा रहा है। अच्छा ये बताइए, ग्राम सभा का वो पैसा उस पे आप
ग्राम सभा का पैसा प्रधान का होता है कि वो गांव के लोगों का होता है, हिस्सा
नहीं नहीं, एक मिनट एक मिनट,
गांव के लोगों का
होता है?
अरे का होता है।
विकसित भारत कार्यक्रम, विकसित भारत कार्यक्रम आप अपने पैसे से कराइए, आप अपने पार्टी का प्रचार करें।
विकसित भारत कार्यक्रम इनको बता दे क्या है। जो लोग आवास से छूटे हैं, जो लोग शौचालय से छूटे हैं, मतलब जिनको नहीं मिला क्या?
कुछ नहीं मिल रहा है, गांव पे जाते हैं
अरे आप कैसी बात कर रहे हैं यार,
सब मिल रहा है, सब
नहीं, कुछ नहीं मिल रहा है।
कैसी बात कर रहे हो?
देखिए, गरीबों का
मिल रहा है।
तुम्हारे कहने से मान ले।
आवास नहीं मिल रहा है, नहीं मिल रहा है भाई।
नहीं मिल रहा। अरे इतने लोगों को मिला, आवास मिल गया।
हम गांव से रहने वाले हैं, बलिया जैसे सबसे अंतिम छोर बिहार से सटा हुआ हमारा जिला है, हम वहाँ के रहने वाले हैं।
सुना भैया, देखिए सबको हिंदू मुस्लिम सबको मिल रहा है।
देखिए हमारे
अरे भाई पंडित जी, आपको काहे कष्ट है?
ये वंचित होंगे, ये बड़े आदमी हैं, खाली इनको है कि हम कैसे बुराई करें।
इनको नहीं, इनको काहे मिलेगा? ये बड़े हैं तो इनको क्यों मिलेगा?
अनाज
बलिया के लोगों को छाट दिया गया क्या?
नहीं देखिए, बलिया के लोगों को छाटा नहीं है।
अरे भाई ये बलिया के बड़े आदमी इनको क्यों मिलेगा?
बलिया में देखिए विकास के नाम पे जब जब माननीय योगी जी गए हैं, उन्होंने कहा कि बलिया में मेडिकल कॉलेज बनवाएंगे, ठीक है, और इनके 7 साल का कार्यकाल होने जा रहा है, मार्च में इनका 7 साल पूरा हो जाएगा माननीय योगी जी का।
फिर आगे ले,
अरे हम भाई
7 साल में अभी तक इनका मेडिकल कॉलेज नहीं बना, नहीं बना। बलिया में कंडीशन ये है कि
भैया एक सेकंड,
फिर नहीं
देखिए, हमारा पिछड़ा हुआ जिला है, सड़कें खस्ता हाल है, आए दिन एक्सीडेंट होता है, लेकिन वहाँ पे समुचित इलाज का कोई व्यवस्था नहीं है।
सुना भैया, आप सुन लो एक बात। इनके यहाँ प्रधानमंत्री बने चंद्रशेखर जी, तब नहीं कुछ कहे, सोना बेच के भाग गए, खत्म।
तब नहीं कहे, तब नहीं कहे, तब नहीं कहे क्या?
तब शर्म नहीं आ रही है?
नहीं,
इनके जिले के थे,
वो तो भाजपा, उनके बेटा भाजपा में ही तो है।
उनका बेटा भी तो भाजपा में ही है,
वो बेटा वैसा नहीं है,
अरे राम गोविंद चौधरी, शारदा प्रसाद
अरे बेटा भतीजा पूरा परिवार है भाजपा
फिर भाजपा क्यों उनको राज्यसभा में भेजती है?
पूरा परिवार रहे, उस समय नहीं थे ना।
फिर भाजपा क्यों राज्यसभा भेजती है उनको, जब उनका बेटा वैसा नहीं है?
राज्यसभा सांसद है, एमएलसी बनाई है।
यही लोग तो गाएंगे, क्यों नहीं बनवा लिए पूरा बलिया में?
अरे इधर घूमिए एक साइड, हम आपको बताते हैं।
बताइए।
अगर एक मिनट, अगर AK Sharma मुख्यमंत्री बन गए तो बलिया में सगरा विकास हो जाए।
वो तो बदलते रहते हैं।
अगर AK मुख्यमंत्री AK Sharma बन गए।
सुनो, ये पृथ्वी है, रात दिन होता है ना, वो भी बदल रहे हैं पाला।
जी बताइए।
देखिए, अगर ये वास्तव में आम जनता के हितैषी है, पिछड़ों और दलितों के हितैषी है, तो केशव प्रसाद मौर्य को मुख्यमंत्री बना के दिखाएं।
पिछड़ों में अगर बनाया जाए तो सुतन देव को बनाया जाए, पिछड़ों में बनाया जाए तो ए.के.
तो
शर्मा या सुतन देव जी को बनाया जाए।
अब मुसलमान बनाया जाए शराफत,
देखिए,
केशव प्रसाद मौर्य तो कभी बोले ही नहीं कि हमको नहीं बनाया गया, वो तो खुश है, वो तो खुश है ना।
तो बनाया कहाँ गया? स्टूल मिलता है बैठने को, बैठने को स्टूल
वो अपना
अरे वो तो
मिलता है।
विधानसभा हार चुके, अरे अपना
खुश है,
अरे बैठने को स्टूल मिलता है, चेयर तक नहीं
विधानसभा हार चुके हैं।
फिर भी तो उप मुख्यमंत्री बनाया
मिलता है। आप कह रहे हैं
अरे उप मुख्यमंत्री लायक ए.के.
गया।
शर्मा या सुतन देव सिंह जी हैं या अनुप्रिया पटेल जी हैं।
उनका कौन सा विभाग था? पहले PWD था ना उनके पास, अब कौन सा विभाग नहीं, कौन सा विभाग है अब उनका, कौन सा विभाग है बताइए आप?
तो बदलाव होते रहते हैं, सरकार है बदलते रहती है। अरे जो भी विभाग है
ऐसे विभाग दिया गया
अरे
उनकी बदलते रहती है।
जिसको कोई नहीं जानता।
PWD का ग्राम विकास इनका है,
पहली बार दी थी ना,
दी थी तो काहे नहीं छोड़ दिए?
PWD।
क्यों छोड़ दे, बदलते रहती है।
देखिए देखिए बता रहा है पिछले
पहली बार में जो उप मुख्यमंत्री था वो
देखिए हम
सरकार
बदल
आपको बता दें
में, देखिए ये आम जनता को गुमराह करने वाले लोग हैं, मंदिर और मस्जिद के नाम पे देश को बांटने वाले लोग हैं।
दी कि नहीं? तो आपके यहाँ मेडिकल कॉलेज कैसे बनेगा ये बताइए?
परिवर्तन आएगा तब न बनेगा।
अब इनके यहाँ जरूरत ही
इनके यहाँ मेडिकल कॉलेज की जरूरत
काहे नहीं जरूरत है, काहे नहीं जरूरत
नहीं इनको
नहीं है।
क्यों नहीं जरूरत है?
जो
हमारे जनपद भाई तो पिछड़ा हुआ जिला है हमारा,
ये बड़े आदमी इनको।
काहे नहीं जरूरत है? उसमें भी देखिए वो भी PEP model पे, माने प्राइवेट वाला जो है कि मेडिकल कॉलेज देना था तो भी नहीं दिए।
ना, ये तो सही बात है, बलिया क्रांतिकारी धरती है, कई बलिया क्रांतिकारी धरती, इसमें कोई दो राय नहीं।
तो आपके यहाँ के विधायक बोले तो थे, एक बसपा के विधायक हम जमीन देने के लिए तैयार है अगर सरकार बनाए।
और तो वो तो जमीन दे ही रहे हैं, सरकार को ना बनाना है, बलिया की जनता थोड़े बनाएगी।
उमाशंकर सिंह
उमाशंकर सिंह जो भाजपा के विधायक हैं, उन्होंने जमीन की पेशकश की थी, लेकिन सरकार बना नहीं रहे, केवल घोषणा कर रही है।
जी,
अब जब भी योगी बाबा जाते हैं तब घोषणा कर देते हैं बहुत जल्द मिलेगा बलिया को मेडिकल कॉलेज, पेपर में आता है।
अरे तो दो दो मंत्री हैं आपके यहाँ के,
एक हाँ दो दो मंत्री हैं, दानिश आजाद अंसारी जी हैं, दयाशंकर सिंह, तो घोषणा तो करते ही हैं। ये हम कहाँ कह रहे हैं कि वो लोग घोषणा नहीं करते हैं, घोषणा करते हैं।
अगर ए.के. शर्मा और सुतन देव जी मुख्यमंत्री दुईमत एक बन गए तो ये तय है कि जो है मेडिकल कॉलेज बलिया में बन के रहेगा, इसमें कोई दो राय नहीं। बाकी परिवर्तन होने पर बस
परिवर्तन होने।
बिल्कुल बिल्कुल, 24 में परिवर्तन होगा और बलिया को मेडिकल कॉलेज
यही हमारा परिवर्तन।
एक मुख्यमंत्री बना दो भैया,
मिलेगा।
हम क्या रहे मुख्यमंत्री ना ए.के.
इतना प्रचार कर ही बन जाए। ये
शर्मा जी के लिए या सुतन देव जी के लिए।
अतीक अहमद की मूर्ति लगवा दो, ये अतीक अहमद का है।
चलिए इसी के साथ यहाँ पर बातचीत खत्म होगी। ये बातचीत यहाँ के लोगों से कभी खत्म होने वाली नहीं है और यहाँ के लोगों ने बताया राम मंदिर से लेकर के विकास तक की बातें की और लोगों ने अलग अलग मुद्दों पर एक दूसरे को कटाक्ष करते हुए चर्चाएं की। जब करके इस पूरे बातचीत पर आपका क्या सोचना है हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। आप देख रहे थे Lucknow Wale, मेरा नाम है विकास सिंह, कैमरे के पीछे विवेक, सहयोगी मित्र सुमित सिंह चौहान। बहुत बहुत धन्यवाद।